मैं अपनी तरफ से, अपने परिवार की तरफ से देशवासियों को, Haryana प्रदेशवासियों को और जिला Bhiwani वासियों को दीपावली के पावन पर्व की शुभकामनाएं देता हूं और परमपिता परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि ये पर्व ढेर सारी खुशियां लेके आए, लोगों को सुख समृद्धि संपन्नता दे, ऐसी मेरी भावना है। इसी के साथ मैं एक नव वर्ष की भी शुभकामनाएं आप लोगों को देना चाहता हूं कि नया वर्ष हमारे देश के लिए, प्रदेश के लिए और विशेषकर जिला Bhiwani के लिए शुभ हो, लोगों में शांति, अमन, चैन, भाईचारा बना रहे और सुख समृद्धि लेके आए। साथियों, इस पावन पर्व के समय में संयोग की बात है कि दीपावली का पावन पर्व भी उसी वक्त आता है और पर्यावरण की धज्जियां भी इसी वक्त उड़ती हैं। जैसा कि रोज़ाना अखबार में, टीवी पे, चैनलों पे देखते हैं कि हमारे किसान जो पराली जलाते हैं उससे पर्यावरण को भारी नुकसान पहुंचता है और उसी के साथ दीपावली के पावन पर्व पर लोग जो पटाखे बजाते हैं उनसे पर्यावरण को और भी ज़्यादा नुकसान होता है। मेरी आप सभी भाइयों से प्रार्थना है कि बच्चों को समझाएं कि वो दीपक जलाएं। ये पावन पर्व जब श्री रामचंद्र जी लंका विजय करके जब अयोध्या में पहुंचे थे तो उस वक्त लोगों ने दीप जला के उनका स्वागत किया था और उन प्रसन्नता जाहिर की थी। तो मेरी प्रार्थना है कि पटाखों के बजाय बच्चों में दीप जलाने के संस्कार डालें और विशेषकर एक दिया हमारे उन शहीदों के नाम भी अवश्य जलाएं जिन्होंने इस देश को आज़ाद करने में अपना और अपने परिवार का बलिदान दे दिया। इसी संदेश के साथ मैं आपका पुनः धन्यवाद करता हूं और परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि नववर्ष भी और ये दीपावली पावन पर्व भी बहुत सारी खुशियां लेके आए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।